नमस्कार दोस्तों आज एक फिर नए वीडियो में नई जानकरी के साथ हाजर हैं हम स्वागत है आपका हमारे चैनल में और आज दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि आपके टेरेस गार्डन की बात आज हम नहीं करेंगे और आज हम सब्जियों की बात भी नहीं करने वाले कोई रक्षार ओपन कर रहा है कोई बहुत सारी और चीजे मुहीम चला रहा है कोई सॉइल सेविंग की बात करता नजर आता है तो आज हम भी आपको आपके लेकर आए हैं सीट्स बॉल आपने फुट बॉल और खेलने की जो क्रिकेट बॉल है उसके बारे में बहुत सुना तो दोस्तों देखिए यह जो सीट्स बॉल है इसको इसका बहुत बढ़िया इस्तमाल है आप कहीं जाते हैं ट्रैवलिंग करते हैं और आपको लगता है कि कहीं आपको प्लांटीशन करना है और आप बस पैड अपने आप उग जाए वहां पर बारिश का जो मौसम आने वा हैं और यह कैरी भी बहुत अच्छी है आसानी सोजाती है सूखने के बाद हलकी होती है जादा बेटनी होता है और इन्हें आप साथ में ले जाए अपने और जहां भी आपको लगता है कि प्लांट्स की कमी है यहां बड़े-ब्रक्ष भविश में फलफूल सकते हैं कोई ड जामून है सिता ओले-बड़े-बड़े जो बरक्षव बने कहीं बरगत है ईस तरह के प्ल के भी आप लेकर इस तقط अयार करें तो ये Seats Ball ये काम करती हैं दोस्तों, तो आप अगर प्रक्रती प्रेमी हैं, ग्रीनरी लवर हैं, तो आपके लिए Seats Ball और ये आज का वीडियो बहुत ही काम का होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखेगा, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको बताते ह तो जल्दी से इसे आप बनाएंगे और फिर आप अपने पर्यावरन को बचाएंगे, तो देखेए, यहां हमने लिए है ये Garden Soil लिए है, आपको जितनी बाल्स तैयार करनी है, उसके साब से आप ले सकते हैं, कौन्टिटी हमने अभी आपको बताने के लिए है, यह जो है Garden तो तो आप गोबर खाद है, यह बेकदम ज्यादा डीकमपोज हुई गोबर खाद नहीं है, जो मीडियम रेती है, इस तरह का यह उस्तार को लेना है, इस की जग़हां भर्मी कमपोस का बिस्तामाल कर सकते हैं, और इसे लेने के बाद अब आपको क्या करना है, वो हम आपक पानी लेकर आपको इसे बहुत जादा एकदम से पानी ना ले थोड़ा हड़ा पानी लेकर आप इसे बिल्कुल आटे की तरह गुनना है आपको ताकि इसकी आप बहुत तयार कर सके हैं और यह देखिए यह जो है अब आटा आने की तयार हो चुकी है और संजय ना बट बड़े तरीके से इसके बूथा है और शायद थोड़ा सा गिला हो गया है लेकिन कोई बात नी आपको इसका ध्यान लखना है कि बहुत ज़्यादा गिला ना हो फिर भी बॉल तयार हो जाए इस तरह से यह आपको देख रहा है आप साइस भी अपने असाब से रह सकते हैं थोड़ा जितना बीज आपको लेने है थोड़ी छोटी थोड़ी बड़ी इस तरह से आप इसकी बॉल्स तयार करेंगे पटाफट करेंगे बॉल्स तरह से बॉल्स तरह से बॉल्स मुझने करेंगे तो चुटि तो देखे दोस्तों यह हमारी जो है मिटी की बॉल्स तयार हो चुकी हैं लड़ू के आकार की और देखे अभी यह सीट बॉल्स नहीं क्योंकि अभी in में आगे का काम बाकी है क्योंकि अभी सिफ यह आपने जो मिटी और जो आपने कादली है उसकी यह बॉल तयार हुई है इस तरह से देखिए हमने इतनी बॉल बनाई वान टू त्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टेन ट्वेल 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 बॉल है और अभी दो तीन इसमें बाकी है यह बॉस तयार है अब आगे क्या करना है हम आपको बताते हैं कि यह स तरह से कोई चीज आप ले लेकिए पैन ले ले और भी कोई चीज आप के पास मेलेबल हो उससे इस तरह से देखिए आप इलकु सेंटर में इस एक गड़ तयार करना है आपको घुा और बढ़ी दो कि यह सब सब्सक्राइब भीयाश बेचाए चुखिए और से वह पालने इसके बहुत बाड़े रख्षा होते हैं बहुत सारे फल भी इसमें आते हैं बिल्पत्र भी आता है जो है अध्याप में वेडिया अन्दार मैं वेडीयो हमने मनाया दरिश्में आपको बिल्व फल के फायते बदाए थे आपकी गार्ड़ निंग के लिए और उसके ये बिज हमने आ लिये हैं और यह आपको दिखाई है बहुत बड़ी इंट्रेस्टिंग चीज यह देखे हाट शेप में यह भी एक बीज है लेकिन इसके अंदर बीज और यह सिंदूर जो आप भगवान को चड़ाते हैं पुजा में सिस सिंदूर का इस्तमाल किया आता है उस सिंदू इस सिंदूर का कलर थे अपने लगत शोले लगते है यह सिंदूर का कलर यह करे धरल आ र worry की है इसमें आप इस तरह के बीज लेना है आपको आप एक चीЗ ओर बताएँ आपको कि This कि बीज के लिए तो उस चाहाust अदोर इसकाONG यहां भी प्लांटेशन करना चाहते हैं कि अपने आप कुछ प्लांटेशन हो जाए तो यह इस तरह से भी जब आपको इसमें लेना है दो-चार बीज आप चाहने डाल सकते हैं इसमें और ऐसा डालना है जो यह अंदर तक इसमें बीज चला जाए आप चाहें तो यह बॉल थोड़ी बड़ी भी बना सकते हैं हमने अभी एक ही बीज डाला है लेकिन इसमें आप चाहें तो इंचार भी जोड डाल सकते हैं और दो तरह के बीज भी आप एक ही बॉल में डाल सकते हैं हम आपको भी बताते हैं यह दूसरी बॉल हम यह तयार करक एक पी आपको बता है जुसमें हम दो तरह के सीट्स का इस्तमाल करेंगे एक में अभी हमने जो है सुजनाफ अली का डाला है देखे आप इस में हम एक बिल्ब के बीच ले रहे हैं और साथ या प्चाहें सिंदूर के बीच भी में अब आप भी 2-3 तरह के बीच इक साथ डाल सकते हैं आपको इस चेट को बंद कर देना है वापस से इसको बॉल के फॉर्म में तयार कर लेना है और देखिए इसी तरह से आप हमें सारी आप जितनी चाहें उतनी बॉल्स तयार कर लें यह हमारी सब बॉल्स रेडी हैं बीज डालने के बाद तेज दूप में इन नहीं सुखाना है यह जर्मिनेट होने लगेंगे थोड़े जर्मिनेट हो जाएंगे बीज इसी में इसी में जाती है तो अगर आप इसे चाहां हमें बढ़िया तरीके सरी इस उच्छा कर गते हैं तो यह फूर्डी होती है जाएगी उसके अंदर का जो बीज है अपने आपसे प्लांटिशन शुरू हो जाएगा और खास करके बारिश के मौसम में ही आप इसका इस्तमाल करें तो ज्यादा बहतर होगा आप कहीं भी जा रहे हैं ट्रेवलिंग कर रहे हैं और आप जहां भी चाहते हैं कि प्लांटिश तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने आपको बताया सीट्स बॉल बनाना और यह सीट्स बॉल जो है बहुत ही काम की है अब जो है बारिश का मौसम आप गर्मियों के बाद आने वाला है आप जहां भी जाएं ट्रेवलिंग करें इस मौसम में खास करके लोग में अपने पर्यावरंड को बचाने का संदेश भी दे सकते हैं और अपने पर्यावरंड को बचा भी सकते हैं आने वाले समय में बहुत जादा हर्याली रहे हमारे जो व्रक्ष है वो खत्म ना हो उसको बचाने के लिए सीट्स बॉल बहुत जादा काम की है आप ऐसी जगह पर आप इसे ध्रोक करें और अपने परियावरन को बचाएं तो आज के इस वीडियो में इतना ही एक नए वीडियो में नई जानकरी के साथ फिर मलाकात होगी तब तक के लिए नवश्कार